Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the ScoreShala. ScoreShala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पे ट्वेल्व एक्सरसाइज को कर रहे हैं यहाँ पर, जिसका नाम पावर exponents है। आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करें तो बेसिकली आज हम डिस्कस करने वाले हैं exponents के जो यूज होते हैं। जब भी आपको यहाँ पे बड़े नंबर का जो exponents मिलता है उसे आप स्मॉल नंबर के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके यूजेस के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? देखिए, अब तक मैंने आपको बताया था कि पावर exponents क्या होता है और पावर exponents की जो फर्स्ट वीडियो लेक्चर्स था हमारा, वहां पर हमने डिस्कस किया था कि पावर exponents की नीड कहां पड़ती है। तो आज उसी नीड्स को यहाँ पर देखने वाले हैं, जो उसका यूजेस है वो यहाँ देखने वाले हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं आपके पास, तो देखिए यहाँ लिखा है distance from the earth to sun. देखिए आपके पास सन से लेकर अर्थ की जो डिस्टेंस है वो यहाँ पे बताई गई है, आपके पास कुछ इस नंबर से। अब देखिए इन नंबर को यदि मैं डायरेक्टली स्टडी करूं तो मुझे यहाँ पे थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी यहाँ पर। इससे बढ़िया मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इसको स्मॉल नंबर के अंदर और स्टैंडर्ड जो फॉर्म है हमारी यहाँ पर पावर exponents के अंदर, उसके अंदर हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि जो हम स्टडी कर रहे हैं उसके अंदर, स्टडी के अंदर हमें क्या मिलेगी, यहाँ पर थोड़ी ईजी मिलेगी। यस, यहाँ पे थोड़ा हेल्प मिलने वाला है। तो बेसिकली बात करें तो आपके पास जब भी इस टाइप के जो नंबर्स होते हैं, जब आपके पास बहुत लार्ज नंबर लिखे होते हैं, तब आप उसे क्या करते हैं, एक छोटे से कंप्रेस फॉर्म में लिखते हैं। यस, उसी को हम यहाँ पर यूज करते हैं पावर exponents के अंदर। क्लियर? अब जरा बात करें यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर देखिए स्पीड्स ऑफ लाइट लिखी हुई है। अब देखिए स्पीड्स ऑफ लाइट आपके पास कुछ इस तरह से लिखी हुई है। जैसे आप यहाँ पर स्मॉल नंबर के अंदर मैं बात करूं तो कभी आपने स्पीड ऑफ लाइट पढ़ी होगी तो आपने ये पढ़ा होगा three into ten to the power, yes three into ten to the power, देखिए बात करें यहाँ पर तो वन टू थ्री और थ्री सिक्स सिक्स और यहाँ पे सेवन और एट, तो three into ten to the power कितना हो गया यहाँ पर एट मीटर पर सेकंड, इसके हिसाब से आपने डिस्कस किया होगा। यस, क्या पढ़ते हैं आप यहाँ पर three into ten to the power eight metre per second study किया होगा। आपने कभी इस ढंग से आपने यहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट को डिस्कस किया क्या? नहीं। यस, तो आपने कभी भी इस ढंग से नहीं करते, हम हमेशा क्या करते हैं इस तरह से करते हैं। ये क्या होता है, एक Standard Form होता है। यस, आपको किसी भी लार्ज नंबर को स्मॉल नंबर के अंदर दिखाने का एक Standard Form होता है। यस, और इसे हम क्या बोलते हैं, पावर exponents बोलते हैं। जरा आगे चलते हैं यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पर क्लास सेवंथ की जो आपके पास मैथमेटिक्स की बुक है उसकी कुछ थिकनेस दे रखी है आपके पास। यस, और बात करें यहाँ पर तो आपके पास देखिए यहाँ पे जो आपके पास रेड ब्लड सेल्स होता है आपके पास यहाँ बात करें उसकी जो साइज है, उसका डायमीटर की जो साइज है, यस, वो आपको यहाँ पर दे रखी है। जरा बात करें यहाँ पे देखिए थिकनेस ऑफ ह्यूमन ईयर्स की बात करूँ यहाँ पर तो वो भी आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से दे रखी है। तो हम यहाँ पे करने वाले हैं कि जो इस तरह की जो नंबर फॉर्मेट में होती है, इन नंबर फॉर्मेट को इजी बनाने के लिए, मतलब यहाँ पे थोड़ा स्टैंडर्ड करने के लिए यहाँ पर बात करें तो हम पावर exponents का यूज करते हैं। अब ये नंबर किस तरह से लिख सकते हैं, इनका Standard Form क्या है वो जरा समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पे मैं बात करूं Standard Form के बारे में तो आपके पास देखिए कुछ इस तरह से नंबर लिखा हुआ है। तो इस, इस, इस नंबर को एक्सप्रेस करने का जो तरीका होता है वो आपके पास कुछ इस तरह से होता है। जब भी हमारे पास लार्ज नंबर होते हैं तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, उसको इस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब देखिए देखिए जब भी आपके पास टेन टू दी पावर याद ही टेन से ज्यादा चली जाती है, नाइन से ज्यादा चली जाती है, तो आप यहाँ पे पॉइंट बना के भी लिख सकते हैं। ये भी एक तरीका होता है यहाँ पर। जस्ट लाइक मैं आपको एक और एग्जांपल दिखाऊं, यहाँ पर देखिए आपके पास इस तरह से लिखा तो ये आपके पास एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट आपके पास बताता हूँ यहाँ पर, जैसे आपने लिखा यहाँ पर two five nine, yes two five nine, उसके बाद देखिए आपके पास वन टू एंड थ्री, four five and six, then seven eight and nine, yes ten eleven and twelve, कुछ इस तरह से नंबर लिखा हुआ है। अब आपके पास मैंने बोला कि ये आपके पास क्या है, यस बात करें यहाँ पर तो ये मीटर के अंदर आपको यहाँ पर दे रखा है, कुछ डिस्टेंस है। यस अब देखिए यहाँ पे बात करूँ तो इसका Standard Form लिखना है मुझे। Standard Form कैसे लिख सकते हैं जरा यहाँ बात करें तो पहला तरीका देखिए आप यहाँ पर पहले जो आपको दे रखा है पहले आप उसे यहाँ पे कन्वर्ट कीजिए। तो आपको ये दे रखा है 259 into ten to the power, मैं बात करूँ यहाँ पर तो वो आप क्या लगाएंगे, जितने नंबर है आप उतने ले लीजिए। तो यहाँ पे देखिए थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो बेसिकली आपके पास क्या हो गया यहाँ पर two five nine, yes ten to the power कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। क्लियर, ये आपके पास नंबर हो गया। लेकिन यदि मुझे इसको और अच्छे स्टैंडर्ड तरीके से लिखना है तो मैं इसको स्टैंडर्ड तरीके से कैसे लिख सकता हूँ, जरा बात करूं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर एक काम किया जा सकता है, देखिए क्या कर सकते हैं यहाँ पर, ये जो 259 लिखा हुआ ना यहाँ पर, इसके साथ मैं मल्टीप्लाई क्या कर रहा हूँ यहाँ पर 100 कर रहा हूँ और डिवाइड में क्या कर रहा हूँ 100 कर रहा हूँ। रीजन क्या है जरा देखिए यहाँ पर, तो ये 259 है, इसको मुझे क्या करना है 2.59 के अंदर कन्वर्ट करना है। देखिए जब भी आपके पास 10 से ज्यादा नंबर्स हो जाते हैं यहाँ पर, यस डेसिमल के अंदर 10 से ज्यादा हो जाते हैं, तब आप क्या करते हैं यहाँ पर, ये जो अगला नंबर है इसके साथ आप क्या करते हैं पॉइंट लगा के कवर करते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, 100 से मल्टीप्लाई 100 से डिवाइड कर दिया, सिंपल है। फिर उसके बाद मैंने क्या किया यहाँ पर मल्टीप्लाई 10 टू दी पावर 12 तो है ही है, उसके बाद मल्टीप्लाई एम एम में चल रहा ही है। ओके, ये आपके पास क्या नंबर देगा, बस आपको इतने से ऊपर देखना है, ये आपको क्या देने वाला है जरा देखें तो ये आपको देगा, जरा बात करें यहाँ पर 2.59, यस क्या देगा यहाँ पर 2.59 देगा। यस इस तरह बात करूं तो ये देखिए ये कितना है, बात करें ये 10 टू दी पावर 2 है और ये 10 टू दी पावर कितना है 12 है, दोनों को एडिशन करेंगे तो क्या आएगा 10 टू दी पावर कितना आ जाएगा यहाँ पर 14 आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई के साइन के साथ मैं बात करूं 10 टू दी पावर आपके पास क्या हो गया 14 हो गया, और ये भी किसमें हो गया एम में अंदर हो गया। क्लियर, तो इस तरह से ये आपके पास क्या Standard Form है, या फिर इसको साइंटिफिक फॉर्म भी बोल सकते हैं आप इसे। यस इस तरह से आप यहाँ पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। I think clear समझ में आ रहा होगा किस तरह से करना है। यस तो आप ऐसे कोई भी नंबर हो उसको कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं आपको एक और नंबर बताता हूँ, यस उसको और लिखने का तरीका बताता हूँ आपको। देखिए यस देखिए बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ zero point double zero triple zero, then आपके पास ट्रिपल जीरो, देन आपके पास फिर से ट्रिपल जीरो, फिर उसके बाद मैं बात करूँ 2 1। ओके ये मैंने लिखा। अब मुझे क्या करना है, इसको Standard Form में लिखना है। कैसे कर सकते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले तरीका आपके पास ये है कि आप यहाँ पे ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को रिमूव कर दें। पॉइंट को रिमूव करने के बाद जहां पे आपका पॉइंट रिमूव हुआ है वहां पे आप 1 लगाएं। फिर उसके बाद पॉइंट के बाद जितने भी नंबर है उनकी काउंटिंग कर लें, तो थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, टेन एंड इलेवन। तो आपके पास कितना हो गया यहाँ बात करें, यस मैं बात करूँ यहाँ पर तो देखिए आपके पास ये 3 0 हो गए, उसके बाद ये आपके पास फिर से 3 0, देन आपके पास ये फिर से 3 0 एंड देन आपके पास 2 0, ये आपके पास हो गया। क्लियर। अब आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे बात करें तो ये आपके पास 10 टू दी पावर कितनी हो जाएगी उसको देख लेंगे आप यहाँ पर। तो एक काम कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर इतना करने से पहले आप यहाँ पे करें, ये जो 21 है ना इसको 2.1 बनाना है। इसको क्या बनाना है यहाँ पर 2.1 बनाना है। तो 2.1 बनाने के लिए मुझे यहाँ पे 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और 10 से ही डिवाइड करना पड़ेगा। यस एक तरीका ये है, 10 से मल्टीप्लाई और 10 से डिवाइड कर दूंगा तो ये बन जाएगा ये वाला दो, दोनों मिलके, कौन कौन से दोनों मिलके बात करूं यहाँ पर, ये और ये दोनों मिलके आपके पास क्या बना देगा 2.1 बना देगा।
क्लियर। तो एक तो मुझे मिल गया, जरा देखें यहाँ पर, तो ये मिल गया, मिल गया 2.1 मिल गया। क्लियर। अब जरा नीचे देखें तो यहाँ पर नीचे क्या लिखा है, देखिए यहाँ पर आपके पास 10 तो लिखा ही है, यस, ऊपर क्या लिखा है 10 तो लिखा ही है आपके पास, 10 मतलब 10 टू दी पावर कितना हो गया यहाँ पर 1 हो गया। क्लियर। अब जरा यहाँ पे बात करें नीचे की तरफ तो देखिए यहाँ पर थ्री, थ्री थ्री सिक्स, थ्री थ्री नाइन, नाइन, टेन और इलेवन, मतलब आपके पास टेन टू दी पावर कितना हो गया यहाँ पे बात करें तो ये हो गया 11। यस, अब ये 11 क्या है, डिवाइड के अंदर है, इसको ऊपर लेके चलेंगे यहाँ पर, मतलब यहाँ पे डिनोमिनेटर के अंदर है, न्यूमरेटर के अंदर ले जाएंगे तो माइनस में चला जाएगा। तो यहाँ पे बात करूँ तो देखिए क्या आ जाएगा, 2.1 point one into ten to the power one multiply ten to the power कितना हो जाएगा यहाँ पे माइनस का 11। यस, कितना हो जाएगा माइनस का 11। जब ये माइनस का 1 और माइनस का 11 दोनों एडिशन होंगे तो आपके पास क्या आएगा, माइनस का 10 आएगा। तो बेसिकली बात करें यहाँ पे 2.1 point one into ten to the power क्या करेंगे यहाँ पर माइनस का 10 करेंगे। एक तरीका ये है। इसको और अच्छे ढंग से बताना है आपको यहाँ पर, तो एक और काम कर सकते हैं यहाँ पर। देखिए यदि मैं इसको यहाँ पर जीरो और लगाऊं और यहाँ पे जीरो लगाऊं तो ये हंड्रेड एंड हंड्रेड हो जाएगा। ये क्या देगा, 0.21 देगा। तो इसको और अच्छे ढंग से दिखाने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, 0.21 point two one into ten to the power आपका कर सकते हैं माइनस का 9 लिख सकते हैं। Clear, 0.29, yes, 0.21 ten to the power minus nine भी लिख सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ आ रहा होगा किस तरह से करना है। तो यस, ये दोनों तरीके मैंने आपको बताया। जब आपके पास यहाँ पे पॉइंट के अंदर नंबर हो, यस, पॉइंट के बाद आपके पास डेसिमल नंबर चल रहे हो या फिर कोई नंबर है उसके बाद आपके पास जीरो चल रहे हो, तो आप उसे किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने पास इस शॉर्ट फॉर्म के अंदर। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर, बढ़े आगे यहाँ पर। तो अगला है टॉपिक हमारे पास, देखिए यहाँ पर comparing the very large and very small number. अब आप किस नंबर को वेरी लार्ज नंबर बोलेंगे और किस नंबर को वेरी वेरी स्मॉल नंबर बोलने वाले हैं, इसको जरा समझते हैं यहाँ पर। क्लियर। अब देखिए मैंने एक नंबर बोला है जिसका लिखा है मैंने यहाँ पर two point three seven, two point three seven into, into ten to the power लिखा है मैंने 5। यस, एक काम करते हैं, 5 की जगह मैं यहाँ पे क्या देखिए मल्टीप्लाई के साइन के साथ टेन टू दी पावर लिख देता हूँ, 9 कर देता हूँ। एक मैं लग रहा हूँ यहाँ पर 0.2, एक काम करते हैं 2.7 ही लिखते हैं फिर से। देखिए 2.37 yes into ten to the power लिख देता हूँ माइनस का 9। अब मैंने दो नंबर लिखे हैं मैंने आपके सामने। अब इन दोनों नंबर से बताना है कि कौन स्मॉल नंबर है और कौन ग्रेटर देन नंबर है। तो यहाँ पर हम कंपैरिजन देखें दोनों के अंदर, तो दोनों के जो फर्स्ट नंबर है वो दोनों के दिख रहे हैं सेम दिख रहे हैं। बस यहाँ पे फर्स्ट नंबर के अंदर यहाँ पे टेन टू दी पावर देखो तो ये कितनी है, 9 है। यहाँ टेन टू दी पावर देखो तो क्या है, माइनस का 9 है। इसका मतलब क्या हो रहा है, देखिए जब भी आपके पास पावर आपके पास माइनस में होती है तो वो आपके पास क्या होती है, डिवाइड के अंदर होती है। डिवाइड के अंदर होती है तो यहाँ पर डिवाइड में आपके पास क्या होगा, टेन टू दी पावर 9 से आपका डिवाइड होगा। और जब भी आप टेन टू दी पावर 9 से डिवाइड करेंगे तो वो नंबर आपके पास क्या होगा, स्मॉल होगा, ये नंबर क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी आपके पास पावर पॉजिटिव में आए, यस पावर क्या आए आपके पास यहाँ पर पॉजिटिव में आए, देन आपके पास यहाँ पर समझ लीजिए कि वो नंबर आपके पास क्या है, ग्रेटर देन है, एंड जो पावर आपके पास स्मॉल होगी वो आपके पास क्या है, यहाँ पर लेस देन है। क्लियर। तो ये आपके पास तरीका है कि किस नंबर को आप यहाँ पर ग्रेटर देन कर सकते हैं, किस नंबर को स्मॉल कर सकते हैं। क्लियर। अब देखिए काफी बार आपके पास ऐसा होता है कि जब आपके पास नंबर बहुत ज्यादा लार्ज होते हैं यस, जस्ट लाइक मैं आपके पास बोलूँ यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे, जैसे आपके पास लिखा है two point three seven into ten to the power, मैंने लिखा है यहाँ पे फाइव, देन मैंने यहाँ पे डिवाइड कर दिया, एक काम करते हैं फाइव को हटाते हैं, yes two point three seven into ten to the power करता हूँ ट्वेंटी फाइव, क्लियर। और मुझे यहाँ पे डिवाइड करना है one point seven three, one point seven three into seven three कर लेते हैं सिंपल सा, यस, ये करना मुझे डिवाइड। अब मुझे इसका रिजल्ट लिखना है, तो काफी बार हम यहाँ पर अप्रोक्सीमेट रिजल्ट लिख लेते हैं। यस, अप्रोक्सीमेट रिजल्ट क्या लिखते हैं, ten to the power twenty five. Yes, क्या लिखते हैं यहाँ पर बात करें, yes one point one point ten to one point zero, yes one point आपके पास one into ten to the power twenty five यहाँ लिख दीजिए, ऐसे कुछ लिख दीजिए, क्लियर। तो अप्रोक्सीमेट रिजल्ट भी लिख सकते हैं, क्लियर, क्योंकि देखिए ये आपके पास क्या है, वेरी वेरी लार्ज नंबर है। यस, ये आपके पास क्या है, वेरी वेरी लार्ज नंबर है। इस वेरी वेरी लार्ज नंबर के अंदर एक स्मॉल नंबर का आप क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। और जब आपके पास बहुत सारे लार्ज नंबर के अंदर स्मॉल नंबर से डिवाइड करते हैं तो वो अप्रोक्सीमेट यहाँ पर आ, मतलब बोले जाए तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेट आपके पास बोल दे तो खत्म हो जाता है, मतलब बात करें यहाँ पर यूजेबल नहीं होता। यस, तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं, ten point zero point two five ही लिख सकते हैं यहाँ पर, या फिर मैं बात करूँ टू पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर लिख सकते हैं यहाँ पर, यस टू पॉइंट के आसपास आप अप्रोक्सीमेट आप यहाँ पे वैल्यू भी लिख सकते हैं, क्लियर। तो कभी कभी आपको ऐसे नंबर्स भी मिलेंगे जहां पर आपको क्या मिलेगा, बहुत बड़े लार्ज नंबर से स्मॉल नंबर का डिवाइड कर दिया जाएगा, तो आपके पास नंबर माइनस चेंजेस होगा, तो माइनस से चेंजेस को हम नहीं लिख पाते। यस, तो इस चीज को भी हम देखते हैं। तो बेसिकली मेरा यहाँ पर ये कहने का है कि यहाँ पर जब भी आपको जो पावर है वो पॉजिटिव में देखने को मिले, यस न्यूमरेटर के अंदर, यस डिनोमिनेटर के अंदर की नहीं बात कर रहा, डिनोमिनेटर के अंदर यदि पॉजिटिव देखने को मिली तो वो वैसे भी स्मॉल है, क्लियर। जैसे इसकी बात करूं तो ये आपके पास एक्चुअल में लिखा हुआ क्या है, 2.37 इंटू यहाँ पर 10 टू द पावर 9 लिखा हुआ है, लेकिन इसकी बात करूं यहाँ पर तो ये लिखा हुआ है 2.37 डिवाइड बाय 10 टू द पावर कितना है यहाँ पर 9 लिखा हुआ है। अब आप क्या करें, 10 टू द पावर 9 से इसे डिवाइड कर रहे हैं, 10 टू द पावर 9 से डिवाइड कर रहे हैं, प्लस यहाँ पे ये जो थ्री जीरो है वो भी आएंगे, तो यहाँ पर 9 और 3 कितना हो गया बेसिकली बात करें, सॉरी 9 और 2 कितना हो गया बेसिकली बात करें तो ये हो गया 11। मतलब आप यहाँ पर 2 3 7 के अंदर 10 टू द पावर 11 से डिवाइड कर रहे हैं, मतलब zero point zero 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 ten तक तो यहाँ पर 8 तक तो चलेंगे, उसके बाद आपके पास 2 3 7 आएगा, तो हो गया ना बहुत ज्यादा स्मॉल नंबर हो गया। इसकी बात करूँ तो ये आपके पास क्या है, यहाँ पर पॉइंट हटेगा, नीचे आपके पास लगेगा, लेकिन जीरो के पीछे कितने लगने वाले हैं, बहुत सारे, तो ये आपके पास ग्रेटर देन नंबर हो गया, स्मॉल नंबर हो गया। क्लियर, समझ आ रहा है आपको यहाँ पर। तो बेसिकली आपके पास स्मॉल नंबर और ग्रेटर देन के अंदर आप ऐसे देख सकते हैं। क्लियर, तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा किस तरह से करना है। क्लियर, तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। मतलब हमारे पास जो नंबर्स होते हैं लार्ज नंबर, उनको हम शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, उससे रिलेटेड क्या-क्या हमारे पास एडिशन सब्ट्रैक्शन वाले जो ऑपरेशन होते हैं वो किस तरह से हो सकते हैं, ये सारी चीजें देखेंगे। क्लियर, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.